नमस्कार, आप देख रहे हैं aaryaa news और मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करते हैं यूपी का, जहां यूपी में महापंचायत जो है उसकी तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही हैं। आपको बता दें, यूपी पंचायत चुनाव आरक्षण को लेकर प्रत्याशी और मतदाताओं का इंतजार खत्म होने को है, जहां आरक्षित और अनारक्षित सीटों के आवंटन की सूची सार्वजनिक होते ही ब्लॉक कार्यालय पर चिपका दी जाएगी। इस सूची में सभा ग्राम पंचायतों का विवरण होगा और इधर कुछ जिलों में रात को ही आरक्षण सूची जारी कर दी गई थी। साथ ही आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश चुनाव आयोग पच्चीस से छब्बीस मार्च तक पांचों पदों के चुनाव के लिए अधिसूचना जारी कर सकता है। साथ ही अप्रैल के नामांकन की प्रतिक्रिया जो है वो भी शुरू हो जाएगी और इसके साथ ही दस अप्रैल से चार चरणों में चुनाव कराने की बात कही जा रही है। साथ ही आपको ये भी बता दें, यूपी में तीन हजार इक्यावन पद जिला पंचायत सदस्यों के, आठ सौ छब्बीस ब्लॉक प्रमुखों के पद हैं। साथ ही पिचहत्तर हजार आठ सौ पचपन क्षेत्र पंचायत सदस्यों के, अट्ठावन हजार एक सौ चौरानवे ग्राम पंचायतों के ग्राम प्रधानों के और सात लाख इकतीस हजार आठ सौ तेरह पद ग्राम पंचायत सदस्यों के लिए रखे जाएंगे। इनमें से एक फीसदी अनुसूचित जनजाति, इक्कीस फीसदी अनुसूचित जाति और सत्ताईस फीसदी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित की जाएंगी। बाकी इक्यावन फीसदी सीटें जो हैं वो सामान्य वर्ग के लिए होंगी। साथ ही सभी वर्गों में एक तिहाई सीट महिलाओं के लिए आरक्षित की जाएगी। आपको बता दें, लगातार जिस तरह से उत्तर प्रदेश में चुनाव की तैयारियां लगातार जारी हैं और इसी बीच अधि जो सूची है उसकी जो है सब इंतजार कर रहे थे, तो वहीं अब जो अधिसूचना है वो भी लगभग जारी हो चुकी है, तैयार हो चुकी है। तो वहीं इस पर मंथन किया जा रहा है। साथ में ये भी कहा गया था कि जो भी कमियां होंगी उन्हें जल्द ही पूरा करके फाइनल ड्राफ्ट जो है वो भी जारी कर दिया जाएगा। तो वहीं इस बार आपको बता दें कि कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव जिस तरह से दो हज़ार बाईस में होने जा रहे हैं उसको लेकर भी ये चुनाव, ये जो पंचायत चुनाव है, काफी अहम बताए जा रहे हैं। तो वहीं इस बारे में ज्यादा चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फोन लाइन पर अनिल महेश्वरी, जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं। अनिल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका aaryaa news में। तकनीकी कारणों की वजह से अभी अनिल जी से हम संपर्क हमारा अभी नहीं हो पाया है। फिलहाल आपको बता दें कि किसी तरह से उत्तर प्रदेश में लगातार चुनाव की तैयारियां जारी हैं, तो वहीं आरक्षित सूची को लेकर अभी तक संशय बना हुआ था और आरक्षण सूची जो है वो भी अब तैयार कर ली गई है। जिस तरह से तय समय किया गया था कि दो मार्च को आरक्षण सूची तैयार कर ली जाएगी, साथ ही डी एम को सौंप दी जाएगी। इसके बाद आपको बता दें कि अब सूची तैयार कर ली गई है और जल्द ही कार्यालय के बाहर वो चस्पा कर दी चिपका दी जाएगी। और इसके साथ ही आपको बता दें चलें, प्रत्याशी और मतदाताओं का इंतजाम इंतजार जो है खत्म हो चला है और अब अधिसूचना जारी कर दी गई है। तो वहीं अनिल महेश्वरी हमारे वरिष्ठ पत्रकार एक बार फिर से फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। अनिल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका aaryaa news में।
हेलो,
अनिल जी, तो क्या लगता है इस तरह से जिस बार यूपी में जो पंचायत चुनाव है उनको लेकर काफी ज्यादा उत्साह लोगों में देखने को मिल रहा है, तो विधानसभा चुनाव भी दो हज़ार बाईस में आने वाला है, तो क्या लगता है कि ये चुनाव दो हज़ार बाईस के लिए कहीं ना कहीं बहुत अहम माने जा रहे हैं?
देखिए ऐसा है कि ये जो चुनाव है स्थानीय निकाय के,
अनिल जी, अनिल जी आप तक आवाज पहुंच रही है हमारी? तकनीकी कारणों की वजह से अनिल जी से हमारा संपर्क फिलहाल टूट चुका है, लेकिन आपको बता दें कि यूपी में जिस तरह से पंचायत चुनाव को लेकर गर्मी बनी हुई है, सरगर्मी बनी हुई है और लगातार जो ब्लॉक प्रमुख हैं, पंचायत सदस्य हैं, लगातार गांव में और जिलों में जाकर जो है परीक्षण कर रहे हैं और देख रहे हैं, समीक्षा कर रहे हैं। जितने भी विकास कार्य हैं उनकी भी समीक्षा कर ली गई है। और इसके साथ साथ आपको बताते चले कि प्रदेश चुनाव आयोग पच्चीस से छब्बीस मार्च तक पांचों पदों के चुनाव के लिए अधिसूचना जारी कर सकता है और इसके साथ ही अप्रैल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी और इसके साथ ही दस अप्रैल से चार चरणों में चुनाव कराने की बात कही जा रही है। साथ ही आपको एक बार फिर से बता दें कि यूपी में तीन हजार इक्यावन पद जिला पंचायत सदस्यों के लिए रखे गए हैं और वहीं आठ सौ छब्बीस ब्लॉक प्रमुखों के लिए, वहीं पचहत्तर हजार आठ सौ पचपन क्षेत्र पंचायत सदस्यों के, अट्ठावन हजार एक सौ चौरानवे ग्राम प्रधानों के लिए और सात लाख इकतीस हजार आठ सौ तेरह पद ग्राम पंचायत के सदस्यों के लिए रखे गए हैं। इसके साथ ही इनमें से एक फीसदी अनुसूचित जनजाति, इक्कीस फीसदी अनुसूचित जाति और सत्ताईस फीसदी अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओ बी सी के लिए आरक्षित किए जाएंगे। साथ ही बाकी बचे इक्यावन फीसदी सीटें सामान्य के लिए होंगी, तो वहीं सभी वर्गों में एक तिहाई सीट महिलाओं के लिए आरक्षित की जाएगी। आपको बता दें यूपी में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां काफी तेजी से आगे बढ़ रही हैं, तो वहीं यूपी का इस बार का जो ये पंचायत चुनाव है आने वाले विधानसभा चुनाव में भी काफी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है। कई कयास लगाए जा रहे हैं विधानसभा चुनाव को देखते हुए। ये बार का जो पंचायत चुनाव है और इसकी तैयारियां जो हैं वो आपको बता दें हमेशा की तरह जिस तरह से तैयारियां चलती जा रही थी उससे काफी अलग इस बार देखने को मिल रही हैं। तो मैं एक बार फिर से हमारे साथ चर्चा के लिए इस मुद्दे पर अनिल महेश्वरी वरिष्ठ पत्रकार जुड़ चुके हैं। अनिल जी
जी
जी तो जानना चाहेंगे आपसे कि आपकी क्या कुछ प्रतिक्रिया इस पूरे मामले में कि जिस तरह से पंचायत चुनाव हो रहे हैं इस बार और अगले साल विधानसभा चुनाव होने, तो उनके नजरिए से ये वाले पंचायत चुनाव कितने महत्वपूर्ण हैं?
देखिए, इन दोनों चुनावों को आप जोड़ के मत देखिए, ये हम बड़ी गलतफहमी करते हैं।
जी।
स्थानीय निकाय के चुनाव सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चुनाव होते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा मारामारी होती है। अभी राजस्थान के स्थानीय निकाय चुनाव में जो उस क्षेत्र की एम एल ए थी वो अपनी सास को अपने नगर से म्युनिसिपल बोर्ड का चेयरमैन नहीं बनवा पाई, हार गई उनके साथ, जबकि वो एम एल ए थे वहां से, रूलिंग पार्टी की थी। इसी तरह स्थानीय निकाय के चुनाव में जो ग्राम सभा के चुनाव हैं सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चुनाव है और इनका विधानसभा चुनाव या और किसी से कुछ लेना देना नहीं, क्योंकि अब फंड गवर्नमेंट से इतने आते हैं कि जिनके लिए मारामारी होती है और कई जगह इनमें इतना अच्छा काम भी हुआ है। केरला के अंदर उन्होंने एक पंचायत के इलेक्शन जीत के कुछ एक ग्रुप ने, और उस पंचायत में इतना काम करा कि एक पंचायत ने मॉडल बना दिया अपना ही, और इतना अच्छा उसके बाद में दो तीन पंचायतों ने उनका मॉडल और अपनाया और इस बार वो विधानसभा के चुनाव में ही खड़े हो रहे हैं। वो अलग ग्रुप जो है वो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, तो इसलिए विधानसभा चुनाव से तो आप मैं इतना जोड़ना नहीं चाहता, लेकिन ये चुनाव बड़े दिलचस्प होते हैं, इंडिविजुअल होते हैं, इसमें पार्टी बेसिस कम चलती है, कास्ट अच्छी चलती है, पैसा बहुत चलता है। और ये चुनाव जो है क्योंकि इसमें ग्राम प्रधान के पास में और डी पी आर ओ के साथ मिलकर जो इसमें फायदे पहुंचते हैं, आप किसी भी गांव में चले जाइए, गांव प्रधान का मकान, उसमें आपको सबसे अच्छा मकान जो मिलेगा वो ग्राम सभा के प्रधान का मिलेगा या पिछले प्रधान का या जो वर्तमान प्रधान है।
जी। जी।
हेलो,
तो अनिल जी, क्या लगता है कि इस बार के जो पंचायत चुनाव हैं वो पहली बार के पंचायत, इससे पहले जो पंचायत चुनाव होते हैं उनसे कितना अलग हैं? इस बार की तैयारियां कितनी अलग तरीके से की गई हैं?
कोई उनसे अलग नहीं, वो उसी तरह है। इस चुनाव के लिए बिल्कुल लोग लालायित रहते हैं कि कब ये चुनाव हो, कब इसमें खड़े हों। असेंबली के चुनाव में आप एक बार को हिम्मत कर सकते हैं, लेकिन ग्राम सभा के चुनाव इतने दिलचस्प होते हैं और अनप्रेडिक्टेबल, जिसके बारे में नहीं कहा नहीं कहा जा सकता कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, क्या इनके होते हैं। इनके मुद्दे विधानसभा चुनाव से बिल्कुल अलग हैं। इनके मुद्दे विधानसभा चुनाव में हो सकता है एक क्षेत्र में आपको कुछ कम वोट हो तो दूसरे क्षेत्र में मिल जाए, यहाँ तो क्षेत्र ही एक होता है, उसमें सब लोगों के अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं, इसलिए कोई उनसे पिछले चुनावों से कुछ अलग नहीं, बल्कि उनसे ज्यादा ही पैसे का खेल चलेगा।
जी।
जितने पिछले चुनाव में पैसे वो उससे ज्यादा इस चुनाव में पैसे खर्च होंगे।
तो जनता का क्या कुछ रुख जो है इस बार देखने को मिल सकता है? क्योंकि हमने देखा है जिस तरह से लगातार हमने पकड़ बनाई हुई थी कि कई जिले ऐसे हैं जहां पर विकास कार्य उतनी बखूबी तरीके से नहीं हो पाए हैं और जनता का भी ये कहना है कि वोट मांगने के समय सब आ जाते हैं, लेकिन इसके बाद कोई पूछने नहीं आता है, कोई पूछ नहीं होती है उनकी, और पक्की सड़कें अभी भी बहुत कम देखने को मिल रही हैं। तो क्या लगता है कि इस बार लोगों का रुख किस तरह से बदलेगा?
देखिए, इतना गांव में काम हो चुका है कि अब आगे विकास की जरूरत सिर्फ इसीलिए है कि जो विकास के नाम पर पैसा जाता है वो आपस में लोग बांट लेते हैं। गांव का बड़े विकास की बड़ी इंटरेस्टिंग आपने बात पूछी कि मैं एक गांव में जब गया और मैंने देखा कि सीमेंट की पक्की सड़कें हैं और साइकिल है नहीं, मोटरसाइकिलों पर लोग चल रहे हैं, उनके ट्रैक्टर हैं, उनके पास कारें हैं, कोई बुक्की नहीं है, कोई बैलगाड़ी नहीं है। तो मैंने कहा ये क्या?
जी
उन्होंने कहा कि मायावती ने जब वो बनी थी तो उन्होंने प्रधान उन्होंने अपने अंबेडकर ग्राम योजना शुरू करी और उसमें कुछ गांवों को उन्होंने छाटा, उस गांव की तरक्की हो गई। उसके बाद में अखिलेश की सरकार आई तो अखिलेश की सरकार ने उसका नाम डॉक्टर लोहिया योजना कर दिया, कुछ गांव की उसमें तरक्की हो गई, कुछ गांव ने उनकी देखा देखी गांव सभाओं ने अपनी तरक्की कर ली। अब प्रधानमंत्री वो ग्रामीण रोड योजना जो अटल बिहारी वाजपेयी ने शुरू करी थी उसमें हर गांव तक पक्की सड़क मिल गई है। कोई गांव अब ऐसा नहीं है कि जो सड़कों से अनकनेक्टेड हो। इसलिए विकास तो वहां पूरी तरह हो चुका। अब तो विकास के नाम पे जो पैसा बांटा हो रही है, बंदरबाट हो रही है, वो है उस बंदरबाट की लड़ाई है। इसलिए अगर ये बहुत आसान है कि आप कहिए कि हमने पूछा लोगों से, लोगों ने कहा विकास, विकास तो वो जिस मैं राजस्थान के एम एल ए कृष्णा पुनिया की बात कर रहा हूँ, उन्होंने दो करोड़ रुपए अपने एम एल ए फंड से निकाल कर उस गांव के विकास के लिए लगाए और फिर वो अपने सास को इलेक्शन में जितवा पाई।
जी अनिल जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो मैं आपको बता दें, UP पंचायत चुनाव की तैयारियां लगातार जोरों पर चल रही हैं और इसके साथ ही आरक्षण सूची भी तैयार कर ली गई है।